तो डेरेक्ली आगया में किचन में यह है शावर्मा जो है भैतरिन तरीखे से यहां पर भाई कट कर रहे इसको यह लाल कैबिच आप आएंगा शिकन के बे भरे कटे हुए तुपड़े स्पेशल म्याओनीश सीक्रेट इसको बल सकते आप इस्तानबूल का स्पेशल प्लाटर हलो एवरीवन दिस इस आमेर बिन सहीद और वेल्कम बैक टू माइफूट व्लोगिंग चैनल धी फूट इट तो जितने भी सलाट एंड प्लाटर लवर्च यह लोग के लिए यह वीड लेकिन उसको टेस्ट करता हूं और आप लोगों को बताता हूं कि वह कितना भैत्रीन है और कितना सॉलिड है तो चलो किछन में जाएंगे और देखेंगे यह बनता कैसा क्या बलता है चल्ड़ तो डिरेक्ली आगया मैं किछन में और अब देखींगे यहां पर किस्पेशल इस्तानबुल का जो है प्लाटर गैसा बनता तो चलो पिछे मशीना लगे वे देखींगे आज़ो तो यहां पर यह है शावर्मा एक स्पेशल मशीन है उससे जो है यह गोश्कु कट कर लेते गोश्क को कट करने के बाद यह जो छोटे-छोटे पीसे से यह पीसे को एक प् प्लाटर के आज से सुबसे पहले जो है इसमें आएंगी कैबिच खीरा फिर थोड़ी प्याज पिर यह है टमाटर यह लाल कैबिच और यह है कैप्सी कम तो यह पूरे वेजिस का जो है सलाट आगया इस पहले जो है छिकन के जो है नेगेट्स आगे इसमें फ्राइज भी वेज़का रहता वो भी इसमें आगया अब आएंगा शिकन के बे भरे गटे हुए तुपड़े अधर हाथ छोड़के दार्रे अपनाए बोले तो सबके लिए इस्पेशल ऐसे ही आथा मेरे लिए कोई खास नहीं है तो यह इस्पेशल प्लाटर अभी बन रहा इस्पेशल मयाओनीस इस्तानबुल का सीक्रेट इसको बोल सकते आप यह है केचप लिए और बन गया आएक्शुल साहीं आपर सेल्फ सर्विस नहीं है लेकिन मेरा अडर जब मैस ले लेके जा रहा हूं स्पेशल लेवल चलो सो मैं आगया अभी डाइनिंग सेक्शन में और यहां है इस्तानबुल का स्पेशल प्लाटर तो यह स्पेशल प्लाटर में क्या-क्या स्पेशल है मैं आप लोग को बताते हूं तो सबसे पहले इसमें जो यह चीकेन है ना यह एक्ट्रा चीकन है और यह है फलाफिल का इसमें आपको रेड़ कैबेज यहां पर कैपसी कम है आनियन है और टोमाटो से और खीरा है और भुछ सारे चीजां है वह मैं आपको टेश्ट करते करते ही बोलतों क्या-क्या इसमें तो चलिए अपन लेते हैं इसका पहला लीवाला वाइट और स्टार्ट करतें इसको बि जित्ते भी इसमें चीजां है उसका फ्रेवर बहुत अच्छा है और इस्पेशली यह जो म्यावनीज है यह म्यावनीज से इसका टेस्ट और भी बढ़ जा रहा और जबर्दस टेस्ट आ रहा इसका पूरे चीजों को जो है अच्छे से मिक्स करें अगर आप इसका बैट हाणिए घुण हो जाना और इसका में तरीका है खाने का ये ब्रेड में लागा चाने का अच्छा है खाने इसको में लगें बर्गर बनागे खाएंगे अपड के साध्स्तжеं अधि का मसा ग्था रहादिक इंट जो Episode T कि यह चोड़ दे रहा है यखिन मानों आप लाटर के साथ कभी भी फ्रेंच वाइज लेना धरूरी है क्योंकि इन दोनों का बहुत ही जबर्दस कॉम्बिनेशन रहता है जो शिकान है ना बहुत हो जबर्दस बनेवा है और उसमें जो नंबा और मिल्ची मसाले जो मिलाते है अधिन तरीके से मिलेवे हैं और बुद्जबर्दस तेस्टारा इसका और सबसे सॉलिड चीज का है वोले तो यह जित्ते भी इंग्रीटेंट्स में यूज और जैसा कि यह सलाड हो गया और जैसा कि यह तरकारी हो गया इसमें की जो वेजी से फलाफिल जो भी है पूरे य मिलते हैं खाना और एक लाज बाद यह आपके हेल्थ के लिए भी बहुत जबर्दस है क्योंकि इसमें चिकन के साथ साथ जो है वेजी टेबल्स भी आड़ है जो कि आपकी बॉड़ी को जो है प्रोटीन भी देते हैं और एक हेल्थ के लिए बहुत अच्छी तीज है इत्त सलाड भी हो जारा प्लस एक बरगर के तरीखे से भी इसको अपन दे ले सकरे साइंगे ब्रेड के अंदर ये डाल के सलाड तो आप लोगा भी एक बार जरूर आई है इस्तानबुल पे और ये स्पेशल प्लाटर को जो है एक बार जरूर टेस्ट करिए तो यह था मेरा आज का वीडियो उमीद है आप लोगों को जबर्दस दिखाऊंगा अच्छा दिखाऊंगा अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक कर दो कॉमेंट कर दो और शेर करो सभी जो जो भी खाने के शौखी ने उल्लों के साथ और डोंट परके टो सब्सक्राइब माई यूडियूब चैनल दी फूट इड तो जल्दी बिलते हैं अगले वीडियो में कुछ न्यू डीस के साथ कुछ न्यू फूट के साथ तिल देन रगिये मेकू दुआओ में याद सी यू लव यू बबाई तिल देन रहिए स्टे हैपी स्टे हेल्थी एंड स्टे सेफ